हेलो फ्रेंड, मेरे channel Shivam mobile tech plus में आपका स्वागत है। फ्रेंड, ये samsung का galaxy J2 ace है, जिसमें pattern lock लग गया है। तो फ्रेंड, आज मैं इसका pattern lock unlock करके आपको दिखाऊंगा। देखिए, इसमें pattern lock लग गया है और दूसरा कोई भी pattern जब यहाँ डाल रहे हैं तो वह रॉन्ग आ रहा है। तो आज मैं इसका pattern lock unlock करके दिखाऊंगा, तो मैं वीडियो को देखते रहिए एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। फ़ोन के इस साइड में वॉल्यूम अप बटन है, ये डाउन बटन है, इस साइड में पावर बटन है और यहाँ पर होम बटन है। तो हम लोग को क्या करना है, वॉल्यूम अप बटन और होम बटन को एक साथ दबा के रखना है और उसके बाद जाके पावर बटन को दबाना है। ठीक है, वॉल्यूम अप बटन और होम बटन को दबा के रखना है और पावर बटन को दबाना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस फ़ोन को पावर ऑफ कर लेंगे। तो ये पावर बटन है, इसे हम लोग दबा के रखे रहेंगे। अब यहाँ पावर ऑफ का ऑप्शन पे टैप करके इस फ़ोन को ऑफ़ कर देंगे। ठीक है, अब हमारा फ़ोन जो है वो ऑफ़ हो गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, वॉल्यूम अप बटन और होम बटन दोनों को एक साथ प्रेस करके रखे रहेंगे और पावर बटन दबा देंगे। दबा दिए हैं, जैसे यहाँ samsung लिख के आएगा पावर बटन छोड़ देंगे, छोड़ दिए। अब जैसे यहाँ पर ऑप्शंस आ जाएगा तो हम लोग वॉल्यूम अप बटन और होम बटन को भी छोड़ देंगे। ठीक है, आ गया। अब दोनों बटन को हम लोग छोड़ दिए। अब हमारे डिस्प्ले पे इस तरह से शो होने लगेगा। यहाँ थोड़ा सा हम लोग वेट करेंगे, अभी यहाँ पर ऑप्शंस आ जाएगा बहुत सारा। थोड़ा सा वेट करेंगे, थोड़ा समय लग रहा है, हम लोग वेट करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है नो कमांड। जब ऐसा लिखा हुआ आएगा तो आपको क्या करना है, पावर बटन को दबाए रखना है और वॉल्यूम अप बटन को एक बार क्लिक कर देना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पावर बटन को दबा दिया और वॉल्यूम अप बटन को एक बार क्लिक कर दिए तो हम लोग के सामने में यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शंस आ जाएगा। थोड़ा सा वेट करेंगे, थोड़ा समय लग रहा है, वेट करेंगे। ठीक है, आ गया। अब यहाँ पे क्या करना है, ध्यान से देखिए। यहाँ सबसे ऊपर में लिखा है रिबूट सिस्टम नाउ. थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको दिखेगा wipe data factory reset. तो हम लोग को क्या करना है, वॉल्यूम डाउन बटन दबाना है और हम लोगों को wipe data factory reset पे आ जाना है। ठीक है, अब हम लोग wipe data factory reset पे आ चुके हैं। अब हम लोग को यहीं पर रहना है और पावर बटन को दबा देना है। चलिए दबा दिए। अब यहाँ पर नो लिखा हुआ है, नीचे येस लिखा हुआ है। तो अब हम लोग को वॉल्यूम डाउन बटन दबा के येस पे आ जाना है। आ गए और पावर बटन दबा के ओके कर देना है। चलिए पावर बटन दबा देते हैं। जैसे पावर बटन दबाएंगे हमारा फ़ोन जो wipe data factory reset हो जाएगा। देखिए यहाँ नीचे में लिखा चुका है data wipe कंप्लीटेड। अब हम लोग को यहाँ पे क्या करना है, देखिए यहाँ सबसे ऊपर में लिखा है रिबूट सिस्टम नाउ. तो हम लोग को इसी पे रहना है, पावर बटन दबा देना है। चलिए पावर बटन दबा देते हैं। जैसे पावर बटन दबाएंगे हमारा फ़ोन जो रिबूट मोड में चला जाएगा। तो यहाँ पर आपको छः से सात मिनट लगेंगे। तो जब तक हमारा फ़ोन रिबूट होके खुद ब खुद स्टार्ट ना हो जाए तब तक हम लोग को वेट करना है। फ्रेंड, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं ऐसे नई वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।
फ्रेंड, इसके अलावा मेरे चैनल पर आपको मोबाइल से जुड़े बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जिससे आप अपने मोबाइल का प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से और सरल तरीका से कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा वीडियो भगा दिया है। अब यहाँ पर थोड़ी देर के बाद इसी तरह से कुछ एप्लीकेशन खुद ब खुद इंस्टॉल होने लगेंगे, उसे होने दें। फ्रेंड, ये hard reset प्रोसेस है। Hard reset कंप्लीट हो जाने के बाद अगर आप गूगल अकाउंट lock में फंसते हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। उस पर भी मैंने एक वीडियो बना के रखा है, उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप वहां पे जाए, वीडियो के लिंक पे क्लिक करें और वीडियो को देखें और अपने फ़ोन का F R P lock bypass करें। अगर आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट्स करें, मैं आपके कमेंट्स का जवाब ज़रूर दूंगा। तो यहाँ पर कुछ एप्लीकेशन खुद ब खुद इंस्टॉल हो रहे हैं, उसे हम लोग होने देंगे, थोड़ा समय लगता है। जब यह एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा तो हमारा फ़ोन जो है चालू हो जाएगा। ठीक है, अब हमारा फ़ोन चालू होने वाला है। तो देख सकते हैं अब हमारा फ़ोन यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। अब हम लोग यहाँ लैंग्वेज इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद हम लोग यहाँ स्टार्ट पे टैप करके स्टेप बाय स्टेप जाके अपने फ़ोन को सेटअप करके चला सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, thank you. और फ्रेंड, जाते जाते मेरे channel Shivam mobile tech plus को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी मैं ऐसे नए वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।